Hello students, welcome to my channel. Student, जैसा कि आप लोगों को अभी जो मेंस एग्जाम होने वाला है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का, उसमें जो भी स्टूडेंट सिलेक्ट हुए हैं उन सभी का एक डाउट है कि सर टाइपिंग कैसे होगी या Steno में क्या होगा, कोई इंस्ट्रक्शन आएंगे क्या, या हमें कैसे क्या करना है। तो इसके लिए मैं आपको एक Notification दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, ये मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय जबलपुर का यहाँ पर 8/5/2018 का एक Notification है। ये मैं क्यों दिखा रहा हूं, तो ये इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि जो 2017 की वैकेंसी थी, यहाँ पर आप देखेंगे कि दिनांक 16/5/2018 को होने वाली शीघ्र लेखक ग्रेड 2 एवं ग्रेड 3 जिला न्यायालय आदि की मुख्य परीक्षा 2017 तथा दिनांक 22, 23, 24 एवं 25/5/2018 को आयोजित होने वाली सहायक ग्रेड 3 की जो परीक्षा है डायरेक्ट डिक्टेशन 2017 की, उसके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो निर्देश दिए गए हैं वो हम यहाँ पर आपसे डिस्कस करने वाले हैं। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर शॉर्ट हैंड डिक्टेशन संबंधी निर्देश, पहले हम शॉर्ट हैंड के देखेंगे, फिर हम सहायक ग्रेड 3 की जो टाइपिस्ट की वैकेंसी है उसके लिए जो डायरेक्शन यहाँ पर दिए गए हैं उनके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए, पहला पॉइंट जो यहाँ पर दिया है, किसी भी समय और हानि अयोग्यता से बचने के लिए निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़ें। ठीक है, शॉर्ट हैंड डिक्टेशन टाइपिंग केवल रेमिंगटन गेल लेआउट में किया जाएगा। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर स्पष्ट दिया हुआ है कि यहाँ पर रेमिंगटन गेल लेआउट पर, मतलब जब शॉर्ट हैंड डिक्टेशन बोल दी जाएगी और आप शॉर्ट हैंड को कॉपी पर लिख लेंगे, उसके बाद जो ट्रांसलेट आप करेंगे वो कंप्यूटर पर रेमिंगटन गेल में ही आपको करना है। अब रेमिंगटन गेल क्या है, तो यहाँ पर जो आप कीबोर्ड ऐसा हिंदी से आप यहाँ पर देखिए सिलेक्ट करते हैं, तो यहाँ पर आपको रेमिंगटन गेल करना है सिलेक्ट। ठीक है ना, पहली चीज तो ये हो गई कि आपको यहाँ पर रेमिंगटन गेल लेआउट पर ही आपको करना है और भी किसी भी कीबोर्ड का नहीं है। कीबोर्ड मतलब लेआउट होता है, यहाँ पर आप कुर्ती देव भी समझते हैं, इन स्क्रिप्ट भी समझते हैं, लेकिन एक होता है रेमिंगटन गेल लेआउट, उस पर ही आपको टाइपिंग करना है। अगर आपने CPCT निकाला तो वैसे भी आपने प्रैक्टिस करी ही है और अभी तक आप करते ही आए हैं। इसके बाद शॉर्ट हैंड डिक्टेशन नोट करने के लिए अभ्यर्थियों को नोटबुक इनविजिलेटर द्वारा प्रदान की जाएगी, जिसके ऊपर अभ्यर्थी अपना आवेदन क्रमांक व नाम स्पष्ट रूप से अंकित करेंगे। मतलब यहां पर आपको नोटबुक अपने घर से लेके नहीं जाना है। जैसे ही आप परीक्षा हॉल में बैठेंगे, वहां पर जो टीचर्स लगे होते हैं जिनको इनविजिलेटर कहा जाता है, वो आपको कॉपी ला कर देंगे, उस पर आपको अपना आवेदन क्रमांक और अपना नाम स्पष्ट लिखना है।
फोर्थ पॉइंट है, परीक्षा कक्ष में तैनात इन्विजिलेटर द्वारा ही कीबोर्ड की भाषा को चयनित किया जाएगा। कृपया अभ्यर्थी व कीबोर्ड में से किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ ना करें। तो देखिए यहाँ पर स्पष्ट है कि जो ये लैंग्वेज भी चेंज करने का आएगा, वहां पर जो इन्विजिलेटर होंगे वही इसको चेंज करेंगे। आप अपने मन से इस प्रकार से छेड़खानी ना करें, क्योंकि अगर आपने गलती से इन स्क्रिप्ट या कुछ और सिलेक्ट कर लिया तो उसके लिए जिम्मेदार आप होंगे। इसलिए ये जो यहाँ पर दिया गया है कार्य, ये इन्विजिलेटर को है और वो आपके सिस्टम पर आएंगे, रेमिंगटन गैल वहां पर सिलेक्ट करके आपको देंगे। तो आप बीच में छेड़छाड़ मत करिए किसी भी सिस्टम से। अभ्यर्थी इन्विजिलेटर के निर्देशों का पालन करेंगे। जैसे ही ऑडियो स्टार्ट का निर्देश दिया जाएगा, डिक्टेशन तुरंत ही शुरू हो जाएगी। मतलब जब डिक्टेशन स्टार्ट होगी तो उससे पहले आपको बता दिया जाएगा और स्टार्ट बोला भी जाएगा। इसके बाद अभ्यर्थियों को मोक डिक्टेशन सुनाया जाएगा। यदि अभ्यर्थी उसे नोट करना चाहता है तो उसे नोट बुक में लिखकर काट दे। अभ्यर्थियों को मोक डिक्टेशन केवल आवाज सुनने के लिए होगा, इसे टाइप नहीं करना है। मतलब जब आप डिक्टेशन मेंस की लिखने वाले हैं उसके पहले आपको एक मोक डिक्टेशन सुनाई जाएगी साउंड पे, ताकि आप यह क्लियर कर सकें कि आवाज आपको सही आ रही है या नहीं आ रही है, कोई आपको धीमी या फास्ट या कुछ करवाना है, आप सर को बताइए, इन्विजिलेटर को। वो लोग जब आप बिल्कुल सेटिस्फाई होंगे कि अब आवाज सही आ रही है और हमें सही सुनाई दे रहा है, तब तक आपको सुनाई जाएगी, तो आप उसको सुनिए। लेकिन यहां पर आप उसको टाइप नहीं कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो उसको नोटबुक में नोट करें और उसके बाद उसको काट काट दें। यहां पर स्पष्ट लिखा है काट दें। इसके बाद है मुख्य डिक्टेशन पूरा होने के बाद अगले पांच मिनट का समय कीबोर्ड चेक करने के लिए दिया जाएगा। मतलब जो डिक्टेशन रहेगी वो डिक्टेट हो जाएगी और आपको नोटबुक में आप उसको लिख भी लेंगे। उसके बाद जब ट्रांसलेट करना है उसके पहले आपको पांच मिनट दिए जाएंगे कि भाई कीबोर्ड चेक कर लो, कीबोर्ड में कोई गलती तो नहीं है, कोई की तो वर्क नहीं कर रही। अगर नहीं कर रही है तो आप इन्विजिलेटर को बताइए, आपका कीबोर्ड भी चेंज करा जाएगा अगर प्रॉपर काम नहीं कर रहा है। आप बिल्कुल इन्विजिलेटर को दीजिए, वो आपको चेंज करके नया कीबोर्ड दे देगा या दूसरा कीबोर्ड दे देगा। उसके बाद आपको थर्टी मिनट्स जो उस टाइम मिले थे तो वैसे ही आपको इस बार भी मिलेंगे और उसमें आपको इसको ट्रांसलेट करना है। इसके बाद में अभ्यर्थी इस तथ्य का विशेष ध्यान दे कि परीक्षा कक्ष में डिक्टेशन की आवाज पूरी तरह से चेक की गई है। डिक्टेशन की आवाज परीक्षा कक्ष के अंदर चारों ओर पूरी तरह सुनाई दे रही है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आपको जब पांच मिनट डिक्टेशन, मूक डिक्टेशन सुनाई दी जाएगी तो आप चेक कर लें कि आपको जो डिक्टेशन आपको सुनाई जा रही है क्या ये बिल्कुल सही है, आवाज आपको प्रॉपर आ रही है। अगर नहीं आ रही है तो आप बिल्कुल आप इन्विजिलेटर से कहिए, वो लोग उसमें सुधार करके देंगे। यदि आपने हाँ कर दिया ना तो उसके बाद जो डिक्टेशन होगी उसको फिर फिर से दोबारा से दोहराया नहीं जाएगा उस डिक्टेशन को। इस बात का आप बिल्कुल ध्यान रखिए। यहाँ पर मैं इंस्ट्रक्शन में भी बता देता हूं अभी आपको।
शॉर्ट हैंड डिक्टेशन के बीच में कृपया शोर न मचाएं, इससे दूसरे अभ्यर्थियों को असुविधा होगी। ऐसे अभ्यर्थियों की अभ्यर्थता तुरंत समाप्त कर उन्हें परीक्षा कक्ष से तत्काल बाहर किया जाए। अगर आपने शोर किया तो आपको ही उल्टा गलत साबित करते हुए और आपको बाहर कर दिया जाएगा। टेंथ पॉइंट आप देखेंगे, शॉर्ट हैंड डिक्टेशन अभ्यर्थी ध्यान से सुनेंगे क्योंकि वह केवल एक ही बार सुनाया जाएगा। मतलब जो डिक्टेशन है वो एक ही बार आएगा, आप फिर आपके वर्ड छूटते हैं तो उसके लिए कौन जिम्मेदार है? आप स्वयं ही जिम्मेदार हैं। अब ये 11 नंबर का पॉइंट है ना, इसको बहुत ध्यान से देखिए क्योंकि आप लोगों का यही जो है सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क रहता है। शॉर्ट हैंड डिक्टेशन में बोले गए प्रत्येक शब्द एवं विराम चिन्हों को टाइप करना अनिवार्य है। किनको? शब्दों को प्लस विराम चिन्हों को, मतलब कॉमा, फुल स्टॉप, योजक, ऐसे वैसे योजक का यहाँ पर नहीं है लेकिन विराम चिन्ह बोले गए ना, तो यहाँ पर आप इसको देख लीजिए, फुल स्टॉप और आपका कॉमा तो रहेगा, तो इनको बोला जाएगा, यहाँ पर स्पष्ट दिया है। अब बोला गया था या नहीं बोला गया था इस बारे में नहीं कह सकते हैं, बट यहाँ पर इंस्ट्रक्शन में ऐसा है, तो मतलब अगर विराम चिन्ह बोले जाए तो आपको लगाना है और नहीं बोले जाए तो ना लगाएं तो बेटर है, और आपको मन करे आपका तो वो फिर आपके ऊपर है। लेकिन यहाँ पर स्पष्ट है कि शब्द एवं विराम चिन्हों को टाइप करना अनिवार्य है। कब? जब बोले जाएं। टाइप होने के बाद प्रिंट नहीं निकालना है, समय समाप्त होते ही टाइप मैटर स्वतः ही सबमिट हो जाएगा। शॉर्ट हैंड में जैसे ही आपने मैटर आपने ट्रांसलेट कर लिया है उसके बाद वो सबमिट हो जाएगा, और अगर उससे पहले भी जैसे आपका हो जाता है आप उसको एक बार चेक कर लीजिए, और अगर आपका चेक होने के बाद भी आपका सबमिट टाइम बचता है और सबमिट का ऑप्शन है तो आप सबमिट कर दीजिए, आपको इंतजार नहीं करना है। और अगर वहां पर ऐसा सेटअप है कि वहां पर ऑटोमेटिक ही सबमिट होगा तो फिर आप बैठ जाइए, जब सबमिट होगा आप कर दीजिए उसको। फिर है, परीक्षा के दौरान यदि किसी अभ्यर्थी का कंप्यूटर लॉक अथवा बंद हो जाता है तो वह बिना शोर मचाए अपने स्थान पर हाथ उठाकर बताएगा एवं बैठा रहेगा। उसको परीक्षा पूर्ण करने के लिए पूरा समय दिया जाएगा। परीक्षा कक्ष में तैनात इन्विजिलेटर स्वयं ही उनसे संपर्क करेंगे। अगर कोई प्रॉब्लम आपके सिस्टम में आ जाती है, अब जैसे आपने कीबोर्ड चेक कर लिया, सब कुछ चेक कर लिया और आप टाइपिंग करने को बैठे, हो सकता है आपका सिस्टम हैंग कर जाए या कोई और प्रॉब्लम आ जाए या इलेक्ट्रिसिटी चली जाए उस सिस्टम की, तो आप हाथ उठाइए, इन्विजिलेटर आपके पास आएगा और आपको जो जिस समय पर आपका कंप्यूटर डिस्टर्ब हुआ है उसके बाद का पूरा समय आपको दिया जाएगा। तो इसके लिए आप इन्विजिलेटर से जरूर आप इसमें संपर्क करिएगा। निम्नलिखित समस्याओं में आप इन्विजिलेटर से संपर्क कर सकते हैं। कौन कौन सी? कीबोर्ड में त्रुटि होना, मशीन स्वतः बंद होना, पावर व्यवधान होना, मैंने बताया आपको, इलेक्ट्रिसिटी, ब्राउजर क्रैश होना, हैंग हो जाना या क्रैश हो जाना, कृत्रिम रूप से सत्र समाप्त हो जाना, मतलब ऑटोमेटिक वहां पर अगर सत्र समाप्त हो जाता है आपके एग्जाम का तो आप उसके लिए इन्विजिलेटर से बात कर सकते हैं।
शांति भंग करने अथवा किसी भी प्रकार से परीक्षा में व्यवधान पहुंचाने या गलत तरीके से अपनाने, नकल करने, मोबाइल, ये तो अभ्यर्थी समाप्त कर दी जाएगी। तो अभ्यर्थिता ये तो नॉर्मल है एक जो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन कहें। उसके बाद में सर्वर पर घड़ी लगाई गई है तथा आपके स्क्रीन के दाहिने कोने में शीर्ष पर काउंटडाउन टाइमर में आपके लिए परीक्षा समाप्त करने के लिए शेष समय प्रदर्शित होगा। मतलब यहाँ पर तो टाइमिंग आपको यहाँ पर रहेगी, राइट साइड पे आपके यहाँ पर टाइमिंग चलती रहेगी, आप उसको देखते रहिए। अभी भी आपने टाइपिंग प्रैक्टिस अगर करी है तो यहाँ पर आपको यहाँ पर एक काउंटडाउन देखने को मिल जाता है, उसमें लिखा रहता है कि कितना समय हो गया और कितना बचा हुआ है, तो वो वॉच चलेगी, आप उसको देखते रहिए। देखिए इस नोटिफिकेशन में जो मेन बातें हैं, एक तो ये है, ये प्रॉब्लम अक्सर बच्चों को आती है, तो आप इनका ध्यान रखें। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है तो इनविजिलेटर से आप कहें और अपना पूरा हक लें, क्योंकि अगर आपने यहाँ पर आप शांत रह गए और आपकी ये मशीन वगैरह की कोई प्रॉब्लम आ गई तो आप एग्जाम से बाहर हो जाएंगे। इसलिए अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप पूर्ण तरह से इनविजिलेटर से कहिएगा और अपना हक मांग के रहिएगा। अगर आप यहाँ शांत रहे, एग्जाम से शांत हो जाएंगे। और यहाँ पर विराम चिन्हों वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद में ये सब इंस्ट्रक्शन आप फिर से एक बार पढ़ लीजिए इस PDF को। इसके बाद अगर हम बात करें कि डायरेक्ट डिक्टेशन संबंधी, अब ये किसके लिए, सहायक ग्रेड तीन की जो डायरेक्ट डिक्टेशन होती है उसके लिए। तो किसी भी समय हानि का वही है पहला, निर्देशों को पढ़ने के बाद चेक बॉक्स पर क्लिक कर आगे बढ़ें। मॉक टेस्ट डला हुआ है, वहां पर आपको इंस्ट्रक्शन दिए होते हैं सबसे पहले, फिर वहां पर आपको चेक बॉक्स मिलेगा एक छोटा सा एक्सेप्ट करने के लिए। तो अब मतलब उसमें रहता है कि मैंने सब कुछ पढ़ लिया और सब कुछ मैं समझ गया हूं, और उसको आपको चेक बॉक्स को क्लिक करके और आगे बढ़ना है। डायरेक्ट डिक्टेशन जो टाइपिंग होगी बाय रेमिंगटन गेल लेआउट में ही होगी, ठीक है ना। इसके बाद में परीक्षा कक्ष में तैनात इनविजिलेटर द्वारा ही कीबोर्ड की भाषा को चयनित किया जाएगा। कृपया अभ्यर्थी कीबोर्ड को किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ ना करें, तो आपको बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करना है, इनविजिलेटर आएंगे। इसके बाद अभ्यर्थी इनविजिलेटर के निर्देशों का पालन करेंगे। जैसे ही ऑडियो स्टार्ट का निर्देश दिया जाएगा, डिक्टेशन तुरंत ही शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर डिक्टेशन आपको बता दिया जाएगा और स्टार्ट जैसे ही बोला जाएगा आपको यहाँ पर उस डिक्टेशन को टाइप करना स्टार्ट कर देना है। लेकिन उससे पहले अभ्यर्थियों को मूक डिक्टेशन केवल आवाज सुनने के लिए होगा, इसे टाइप नहीं करना है। फिर यहाँ पर भी शॉर्ट हैंड में भी आवाज सुनने के लिए था और यहाँ पर भी है। ये क्यों है? ताकि आप ये यहाँ पर सेटिस्फाई हो सकें कि साउंड की आवाज जो है वह आप तक सही पहुंच रही है और आपको सही सुनाई दे रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है साउंड क्वालिटी में। जब आप पूर्ण तरह से संतुष्ट हो, सेटिस्फाई हो, तभी आपको हाँ करना है और उसके बाद मेन डिक्टेशन आपकी बोली जाएगी। जब तक आप संतुष्ट नहीं होंगे आप बोलते रहिए कि सर मुझे बिल्कुल सुनाई नहीं दे रही है, मुझे प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि यदि आपके डिक्टेशन टाइम में आपको नहीं आएगा समझ में तो सीधा फिर आप एग्जाम से बाहर ही होंगे, क्योंकि जब आपको समझ में नहीं आएगा तो आप टाइप क्या करेंगे।
जब तक आप संतुष्ट ना हो तब तक आप उस डिक्टेशन को सुनते रहें। जब आपको लगे कि अब साउंड की क्वालिटी बिल्कुल सही है, आवाज आप तक बिल्कुल सही आ रही है, तब ही आपको हाँ करना है। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप उनसे कहते रहें कि बिल्कुल सर आपके लिए, क्योंकि कंफर्ट जोन पूरे रूम के लिए होगा, पूरे एग्जाम सेल के लिए होगा, ना कि आप अकेले के लिए। तो अगर सारे स्टूडेंट हाँ करते हो, आप ना भी करते हैं तो फिर आपकी नहीं सुनी जाएगी। लेकिन हाँ, सारे स्टूडेंट्स में से कुछ बच्चे अगर बोलते हैं तो बिल्कुल उनका सुना जाएगा। तो इस चीज को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अभ्यर्थी इस तथ्य का विशेष ध्यान दें कि परीक्षा कक्ष में डिक्टेशन की आवाज पूरी तरह से चेक की गई है। मतलब वो यहाँ पर बता रहे हैं कि चेक की गई है, लेकिन आप भी, आपको भी जब डिक्टेशन मूक दी जाएगी तो आपको चेक करने के लिए पूरा अवसर दिया जाएगा। डायरेक्ट डिक्टेशन के बीच कृपया शोर ना मचाएं, इससे दूसरे अभ्यर्थियों, मैंने अभी आपको बताया वही इंस्ट्रक्शन है। डायरेक्ट डिक्टेशन अभ्यर्थी ध्यान से सुनेंगे एवं टाइप करेंगे, क्योंकि वह केवल एक ही बार सुनाया जाएगा। यदि किसी अभ्यर्थी के शब्द छूटते हैं तो उसके लिए कौन जिम्मेदार होगा? वह स्वयं जिम्मेदार होगा। मतलब जब मेन डिक्टेशन स्टार्ट हो गई है और उसके बाद आपके शब्द, क्योंकि अगर आपकी 40 वर्ड पर मिनट डिक्टेशन नहीं है तो आपके शब्द छूटने वाले ही है, और अगर आपने 50 वर्ड पर मिनट की तैयारी नहीं करी है तो भी आपके शब्द छूटने वाले ही हैं, क्योंकि कहीं डिक्टेशन आपको स्लो लगेगी, कहीं फास्ट लगेगी, तो शब्द छूटेंगे ही, स्वाभाविक है। तो आपको यहाँ पर अगर आपके शब्द छूटते हो फिर आप शोर मचाएंगे तो आपको सीधा फिर बाहर करा जाएगा, क्योंकि ये इसी बात के लिए तो ये पेपर हो रहा है कि जो कर पाए, आप जो डिक्टेशन बोली जाए उसको अगर आप अच्छे से कर पाते हैं तो वो आपके लिए बेटर होगा। डायरेक्ट डिक्टेशन में बोले गए प्रत्येक शब्द एवं विराम चिन्हों को टाइप करना अनिवार्य है, ठीक है ना। यहाँ पर, यहाँ पर प्रत्येक शब्द और प्रत्येक विराम चिन्ह जो बोला जाएगा उसको आपको टाइप करना आवश्यक है। और आपको जो ना बोला जाए आप वो ना करें, अपने मन से कुछ भी ना करें, जितना बोला जाए उतना आप टाइप करें तो बेटर है। फिर आपके ऊपर है, आपका डिसीजन है, क्योंकि आपको पेपर देना है तो आपको जैसा भी फिर आपको सही लगे वो करिए। बट यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये लाइन दी गई है, तो इससे तो हम लोग जो आकलन कर सकते हैं वो यही है कि जो शब्द बोले जाएं और जो विराम चिन्ह वगैरह बोले जाएं आपको वही टाइप करना है। अनावश्यक कुछ आप अपने मन से टाइप ना करें, हो सकता है आपने अपने मन से टाइप किया और वहां पर नंबर कट हो जाए, इसलिए क्यों करो, जो बोला जाए उतना आप करो। टाइप होने के बाद प्रिंट नहीं निकालना है, समय समाप्त होते ही स्वतः ही सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, एक बात मैं आपको बता दूं, डिक्टेशन जो होगी वह स्वतः सबमिट होगी, बट आपका जो स्क्रीन पर मैटर आएगा वो सीपीसीटी बेस्ड रहता है, तो उसमें तो जैसे ही आपका मैटर कंप्लीट हो आपको तुरंत सबमिट करना है। ना तो आप इन्विजिलेटर से पूछिए ना किसी से पूछिए, आपको सबमिट का ऑप्शन, आपका मैटर टाइप हुआ, आपको सबमिट का ऑप्शन दिखा, आपको सबमिट कर देना है। यहाँ पर आपको सबमिट ऑटोमेटिक होगा, वो इसके लिए आपको यहाँ पर जब डिक्टेशन का आप मैटर करेंगे तब आपको सबमिट खुद से नहीं करना है, वो ऑटोमेटिक होगा। लेकिन जो स्क्रीन पर देख के आपको सीपीसीटी बेस्ड 30 नंबर की टाइपिंग करना है, उसमें तो आपका जैसे ही मैटर कंप्लीट हो बिना इन्विजिलेटर से पूछे ही आप सबमिट कर दीजिए।
तभी आपको फायदा है। अगर आप इन्विजिलेटर के भरोसे रहेंगे तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इन्विजिलेटर को आपके एग्जाम की शून्य मात्र इंफॉर्मेशन होती है, क्योंकि वो एक प्राइवेट कॉलेज के जो स्टूडेंट्स होते हैं उन्हीं को इन्विजिलेटर बनाया जाता है, या वहां के टीचर्स भी होते हैं, उनको आपके एग्जाम के बारे में नहीं होता है पता कि कैसे क्या परीक्षा होती है, और पता चला आप उनसे ज्यादा पूछ रहे हैं तो उनको ही नॉलेज नहीं है, उस चक्कर में आपका पेपर खराब हो जाए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जैसा आप सीपीसीटी में जैसे ही मैटर कंप्लीट होता है वो सबमिट करते हैं, वैसा ही आप सबमिट करें, ताकि आपका जो टाइमिंग है वो कम रहे और उससे आपकी जो स्पीड है वो ज्यादा निकल के आएगी। तो स्टूडेंट ये थे जो नोटिफिकेशन था, ये था। इसके बाद में आगे भी है कि परीक्षा के दौरान अभ्यर्थी शोर ना मचाए, लॉक होता है, तो ये हमने शॉर्ट हैंड वाले में भी आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शन बताए, वही इंस्ट्रक्शन है। और नॉर्मल इंस्ट्रक्शन है, ये सारे के सारे जैसे शॉर्ट हैंड में भी थे वैसे ही है। बस यहाँ पर इंपॉर्टेंट था यहाँ पर कि बोले गए शब्दों का विराम चिन्ह वाली बात, यहाँ पर सबमिट होने वाली बात, यहाँ पर सब छूटते हैं तो इसके लिए आप ही जिम्मेदार हैं। और यहाँ पर डिक्टेशन सुनाई देगी आपको, जब तक नहीं होती आप सेटिस्फाई हो जाइए। ये इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर आपने सारे के सारे देख लिए हैं, शॉर्ट हैंड के लिए भी है, टाइपिस्ट ग्रेड थ्री के लिए भी है। ये नोटिफिकेशन कब का था? 2018 का था। जैसे ही अब 2021 वाले इस एग्जाम की जैसे ही एग्जाम डेट डिसाइड होगी, उसके बाद ऐसा इंस्ट्रक्शन हो सकता है इस साल भी आप लोगों को देखने को मिल जाए। हालांकि ये नोटिफिकेशन आपको हाई कोर्ट की वेबसाइट पर जब आप बहुत ज़्यादा सर्च करेंगे तो आपको बिल्कुल ही अपलोड मिलेगा, है ना। और यदि आप चाहते हैं कि ये नोटिफिकेशन हमारे द्वारा आपको मिले तो इसके लिए आपको Success With You ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा। आपको डिस्क्रिप्शन में ये नोटिफिकेशन की लिंक नहीं मिलेगी जब तक आप हमारा ऐप इंस्टॉल नहीं करेंगे। आपको Success With You का ऐप इंस्टॉल करना है और वहां पर आपको ये यहाँ पर मिल जाएगा। इसी के साथ में स्टूडेंट्स एक जानकारी और, स्टूडेंट्स यदि आप भी चाहते हैं कि आपकी भी तैयारी बहुत अच्छी रहे और रंच मात्र भी उसमें संदेह ना रहे कि आपका एग्जाम में सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, तो उसके लिए आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करिए। 40 word dictation, 45 word dictation, 50 word dictation plus male और फीमेल दोनों वॉइस में आप डिक्टेशन की प्रैक्टिस करिए, कोर्ट मैटर की प्रैक्टिस करिए और जो आपके संपादकीय होते हैं उनकी भी प्रैक्टिस करिए। इसके लिए हमारे द्वारा यहाँ पर टाइपिस्ट मेंस के लिए एक कोर्स लाया गया है और शॉर्ट हैंड के लिए कोर्स लाया गया है, जिसमें हम यहाँ पर 40 word dictation, 45 word dictation, 50 word dictation plus court matter से रिलेटेड डिक्टेशन, संपादकीय मैटर से रिलेटेड डिक्टेशन प्लस यहाँ पर फीमेल वॉइस में भी हम यहाँ पर आपको डिक्टेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। और इन सभी जो डिक्टेशंस रहेंगी उनकी कोर्ट मैटर की पीडीएफ भी आपको, मतलब जो डिक्टेशन बोली जाएगी उसकी पीडीएफ भी रहेगी, ताकि शब्द किस प्रकार से बनाना है वो भी आपको जानकारी मिल सके। प्लस 2015 और 2017 में जो यहाँ पर डिक्टेशंस बोली गई थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
कि 2017 में देखिए सहायक ग्रेड तीन की डायरेक्ट डिक्टेशन 2017 की, यहाँ पर आप देखेंगे तो सहायक ग्रेड तीन 2017 की 25 तारीख में जो डिक्टेशन बोली गई थी उसके बारे में, यहाँ पर डायरेक्ट डिक्टेशन 23 तारीख में जो बोली गई थी वो भी डिक्टेशन, मतलब यहाँ पर आपको सब कुछ कंप्लीट यहाँ पर वो ओल्ड डिक्टेशंस भी आपको दी गई हैं। प्लस यहाँ पर देखिए शीघ्र लेखक एवं ग्रेड थ्री के लिए जो 2017 में डिक्टेशन बोली गई थी वो भी यहाँ पर आपको दी गई है। मतलब यहाँ पर आपको सारे पुराने डिक्टेशंस मिल जाएंगे जिनसे आपको आइडिया हो जाएगा कि किस प्रकार से डिक्टेशंस बोली जाती हैं। तो आपको ये सब जो रहेगा ये हमारे कोर्स में रहेगा। और कोर्स के बारे में एक बात और, जैसा कि कल गुरु पूर्णिमा है और गुरु पूर्णिमा के अवसर पर हम सभी टीचर्स का ये दायित्व है कि हम आप लोगों को कुछ ना कुछ यहाँ पर उपहार के रूप में भी दें। तो इसके लिए आपको यहाँ पर कूपन कोड है, यहाँ पर आपको डिस्काउंट मिलेगा हंड्रेड रुपी का। अगर आप आज से कल और परसों तीन दिन ये चलेगा, यहाँ पर अगर आप लेते हैं तो आपको हंड्रेड रुपी का हमारे इस कोर्स पर आपको डिस्काउंट मिलने वाला है। तो जल्द से जल्द आप इस कोर्स को परचेस कर लीजिए। साथ में यहाँ पर Steno वालों को भी सेम ऐसा ही है, अगर आप Steno से हैं और आप चाहते हैं कि आपको ये कोर्स आपको लेना है तो यहाँ पर देखिए 80 word per minute dictation, 90 word per minute dictation, 100 word per minute dictation और यहाँ पर कोर्ट मैटर से रिलेटेड संपादकीय मैटर, फीमेल वॉइस में मैटर, प्लस 2015 और 2017 के जो डिक्टेशंस मैटर थे वो भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करे जा रहे हैं, प्लस उनकी डिक्टेशन भी प्रोवाइड की जा रही है। और साथ में जो नोटिफिकेशन जितने भी इंपॉर्टेंट होते हैं वो तो आपको सारे के सारे मिलेंगे ही। आपको भी Steno वालों को भी अगर आज से तीन दिन तक, मतलब आज जैसा कि 12, 13 और 14, तीन दिन में अगर आप कोई सा भी कोर्स लेते हैं तो आपको हंड्रेड रुपी का यहाँ पर डिस्काउंट दिया जाएगा। गुरु पूर्णिमा स्पेशल ये डिस्काउंट है, आ, तो आप इसका लाभ लीजिए क्योंकि इसके बाद फिर आपको डिस्काउंट नहीं मिलेगा। तो जल्द से जल्द आप इन कोर्स को परचेस करिए, बहुत ज़्यादा आपको हेल्पफुल हो जाएंगे। स्टूडेंट्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, हेल्पफुल लगी है तो आप इसको लाइक कीजिए, अधिक से अधिक अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, अधिक से अधिक ग्रुप्स में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। स्टूडेंट्स, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हृदय की गहराइयों से धन्यवाद।